जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। ये तो हम लोग पॉलिटिक्स के बारे में जानते ही हैं कि पॉलिटिक्स में अक्सर पॉलिटिशियन सिलेक्टिव आउटरीच दिखाते हैं। ठीक उसी तरह जिस तरह से बॉलीवुड में लोग तभी रिएक्ट करते हैं जब उनके किसी फ़ायदे वाले इंसान को नुकसान पहुंच रहा हो तो वो उसका सपोर्ट करते हैं, अन्यथा वो लोग चुप्पी साधे रखते हैं। ये चीज़ हम लोगों ने बखूबी देखी है कि लोगों को कितना ही झकझोर दिया जाए पर वो बोलते नहीं हैं बॉलीवुड वाले। ऐसा ही कुछ पॉलिटिशियंस के साथ भी होता है। पॉलिटिशियंस को जहाँ पर लगता है कि भाई उनकी रोटी सिक रही है वो वहीं पर जाकर रोटी सेकते हैं, वरना अपने आप को कश्मीरी पंडित बताकर भी कश्मीरी पंडित जिनके साथ अभी भयावह हादसे हुए हैं पिछले कुछ दिनों में कश्मीर में, उनके घर जाकर मिलने की कोशिश भी नहीं करते हैं, और लेकिन अपने आप को कश्मीरी पंडित वो लोग ज़रूर बोलते हैं। बहरहाल इन सभी चीज़ों के बीच में हम लोग ये भी देखते हैं कि किस तरीके से जिन प्रदेशों में चुनाव रहता है उन प्रदेशों में ये पॉलिटिशियंस गिद्धों की तरह इतने ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं कि कई बार तो आपको डाउट होने लगेगा कि यार ये मुझसे इतना प्यार क्यों कर रहा है, कहीं मैंने इसका पैसा तो नहीं खा लिया, या ये तो मेरा पैसा खा के नहीं बैठा। वो ज़रूर आपका पैसा खा के बैठ बैठ सकते हैं, लेकिन आपने पता नहीं कैसे एक नेता का पैसा खा लिया होगा। बहरहाल यूपी में होने वाले हैं विधानसभा चुनाव और हम देख ही रहे हैं कि इस समय यूपी में किस प्रकार का माहौल बना हुआ है। मतलब हर एक मुद्दे के ऊपर ऐसा लग रहा है कि देश का हर एक नेता यूपी पहुंचना चाहता है और अपनी उपस्थिति वहां पर दर्ज कराना चाहता है, सिर्फ इसलिए कि उसका चेहरे को वहां के लोग याद रख सकें। पर ऐसा क्या दूसरी जगहों पर होता है? बिल्कुल नहीं। चाहे हम कश्मीर की बात कर लें, राजस्थान की बात कर लें, कोई भी वरिष्ठ नेता वहां नहीं पहुंच रहा। इवन कवर्धा, छत्तीसगढ़ की आप बात कर लीजिए, राजस्थान छत्तीसगढ़ तो खुद कांग्रेस के ही स्टेट हैं, पर क्या वहां पे कांग्रेस का कोई वरिष्ठ नेता गया? क्या राहुल गांधी, प्रियंका गांधी इन स्टेट्स में गए? नहीं, ऐसा मुझे बिल्कुल नहीं लगता। और इन सबसे छोड़िए, कांग्रेस के इस समय के सबसे वरिष्ठ नेता, सबसे वरिष्ठ नेता नवजोत सिंह सिद्धू क्या इन जगहों पर गए? नहीं गए। इसी को हम कहते हैं सिलेक्टिव आउटरीच, मतलब कि भाई दूर से बैठकर कड़ी निंदा कर दो, पास जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि रोटी तो अपनी यूपी में अच्छी सिक रही है। और इन्हीं चीज़ों के कारण अब Mayawati ने भी Rahul Gandhi को अपने निशाने पर लिया है और काफ़ी बड़ी बात कही है। राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में युवक की पीट पीट कर उसकी जिंदगी खत्म कर दी गई और ये मामला उजागर होने के बाद बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख Mayawati ने कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कांग्रेस से पूछा है कि क्या आप वहां पर 50 लाख रुपए मुआवजा नहीं देंगे? रविवार को अपने ट्वीट में बसपा प्रमुख ने कहा कि राजस्थान के हनुमानगढ़ में दलित की पीट पीट कर उसकी जान ले ली गई, ये बहुत ही दुखी और निंदनीय है, लेकिन कांग्रेस हाईकमान आखिर चुप क्यों है? क्या छत्तीसगढ़ व पंजाब के सीएम वहां जाकर पीड़ित परिवार को पचास पचास लाख रुपए देने की मदद करेंगे? बीएसपी जवाब चाहती है, वरना दलितों के नाम पर घड़ियालू आंसू बहाना बंद कर दें। Mayawati का यह बयान उस समय आया है जब दलित दलित युवक का परिवार अपने लिए न्याय की मांग कर रहा है और मीडिया से बातचीत में यह भी बोल रहा है कि हमें न्याय चाहिए, बेटे को धोखे से उसकी जान ली गई है और हमें कोई देखने तक नहीं आया, दोषियों की गिरफ्तारी होनी ही चाहिए। जाहिर सी बात है, हनुमानगढ़ जिले की पीलीबंगा तहसील के प्रेमपुरा गांव में एक जगदीश नामक दलित युवक को उसकी जान ले ली गई, उसकी उसको उसकी ज़िंदगी ख़त्म कर दी गई और ये मामला उसके बाद सामने आया। घटना की वीडियो भी सोशल मीडिया पर मौजूद है। मामले में पुलिस केस दर्ज कर चुकी है, जिसमें 11 आरोपितों को नामजद किया गया है। वीडियो में एक व्यक्ति ने जगदीश के ऊपर अपना घुटना रखा हुआ है और दूसरे ने पांव पकड़े हुए हैं। बाकी लोग उसके साथ क्या कर रहे हैं वो काफ़ी निशंसनीय है। मतलब बहुत ज़्यादा ख़राब स्थिति में ये काम किया गया था। जाहिर सी बात है, इसको लेकर सोशल मीडिया पर कई लोग ट्वीट भी कर रहे हैं, इस बात को आगे भी बढ़ा रहे हैं, लेकिन ये वीडियो ऐसा है नहीं कि मैं यूट्यूब के ऊपर आपको दिखा पाऊँ, इसलिए मैं दिखा नहीं रहा हूँ। काफ़ी नृशंस तरीके से ये काम किया गया है। तो ऐसे में Mayawati जी ने सवाल उठाया वो बिल्कुल लाजमी है कि भाई एक तरफ तो आप लोगों को मुआवजा दिलाने के लिए बिल्कुल ऐसे कर रहे हो, अनशन पे बैठ जा रहे हो, कमरे में झाड़ू लगाने लग जा रहे हो, लेकिन दूसरी तरफ आप अपनी आंख अपने ही राज्य में बंद करके बैठे हुए हो। ये आखिर कैसे संभव हो सकता है? और इसी का सवाल वो इस समय Rahul Gandhi से पूछ रही हैं। अब जब तक Rahul Gandhi जी के लिए जवाब की स्क्रिप्ट बनकर नहीं आ जाएगी तब तक वो कैसे भी कुछ भी कहाँ बोल पाएंगे। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। यदि आप लोगों को कुछ कहना है तो comment सेक्शन आपके लिए है। जय हिंद, जय भारत।